नमस्कार किसान साथियों, tech know tractor में आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में हम mahindra Yuvo 575 Di dual clutch tractor के बारे में बात करेंगे, जो कि 2018 मॉडल है हमारे पास, जून में लिया था। तो साढ़े चार साल में इस ट्रैक्टर में क्या क्या प्रॉब्लम आई है और किन फीचर्स में अच्छा लगा मुझे ये ट्रैक्टर, तो इसी के बारे में हम भी इस वीडियो में बात करेंगे। तो चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो सबसे पहले कमी आई इस ट्रैक्टर के इस फ्रंट एक्सल में, स्पिंडल में, जो कि दो बार टूट चुका है। एक बार टूटा था यहाँ से और एक बार टूट गया था ये अंदर से यहाँ से। तो पहली बार तेईस सौ में मिला था, दूसरी बार पच्चीस सौ में इसका स्पिंडल मिला है और कंपनी वालों ने बहुत महंगा कर दिया है, तो वो तो पाँच हज़ार से ऊपर देते हैं स्पिंडल, तो उतने तक का बजट नहीं था इसलिए बाहर से ही लिया। यहाँ से इसमें ऑयल लीकेज करता है, तो ये एक बार दिखाए थे, लेकिन उसने ऐसा बना दिया कि ऑयल लीकेज तो ठीक हो गया, लेकिन यहाँ पे इसमें स्प्रिंग नहीं है, लूज़ होने की वजह से रेस जितनी दे देते थे उतनी ही रहती थी, तो चलाने में प्रॉब्लम होती थी। और यहाँ पे एक स्प्रिंग लगा दिए थे, तो हार्ड मिट्टी में रोटावेटर में चलाने की वजह से वाइब्रेशन होता था, तो वाइब्रेशन में एक्सीलेटर कम हो जाता था रेस। सेल्फ की ये कैप दो बार चेंज हो चुकी है। क्लच प्लेट, इसकी प्रेशर प्लेट, दोनों दोनों क्लच प्लेट और प्रेशर प्लेट चेंज हो चुकी है, जिसमें मुझे छब्बीस से सत्ताईस हज़ार रुपये लगे थे। तीन साल के अंदर ही चेंज करनी पड़ी थी। तो क्लच प्लेट तो बहुत कम ही चलती है डुअल क्लच ट्रैक्टर की। और हाँ दोस्तों, रोटावेटर में यह ट्रैक्टर ज़्यादा चला है, तो लास्ट में दिखाएंगे आपको। ये इसकी वाटर बॉडी ख़राब हो गई थी, जिससे आवाज़ आ रही थी और पानी लीक कर रहा था कूलेंट, तो इसको भी चेंज किए, दो हज़ार रुपये लगे इसमें। अल्टरनेटर की बैरिंग यहाँ से ख़राब हो गई थी, आवाज़ आ रही थी और बैटरी चार्ज नहीं कर रहा था, तो इसमें भी पैसे लगे। तो और यहाँ के फ्यूज़ जो लगते हैं स्विच, वो भी चेंज हो गए हैं, तो आप अगर बोलेंगे तो मैं जितने इसमें स्विच लगते हैं आपको दिखा दूंगा। बैटरी इसकी एक बार चेंज हो चुकी है, तो बैटरी में हो गया, इतनी बड़ी प्रॉब्लम नहीं है। पावर स्टीयरिंग का ये रॉड यहाँ से टूट गया था, तो तेरह सौ रुपये का ये रॉड आया। और यहाँ अंदर बोल्ट टूट गया था, खराद में छः सौ रुपये लगे। ये फ्यूज़ चेंज कर दिया हूँ, स्टार्ट नहीं हो रहा था तो मुझे लगा ये ख़राब है, तो इसको भी चेंज कर दिया, लेकिन चेंज करने के बाद भी प्रॉब्लम थी, तो फिर नए वाले ही लगे लगा दिया मैंने, पुराने वाले रखे हुए हैं। और ये जो पुराना मॉडल ट्रैक्टर है, मुझे सबसे ज़्यादा ख़राब फीचर ये लगा कि इसमें ये हिच का प्रॉब्लम है। ये यहाँ से जो ये दिया हुआ है ऐसे, तो सीड ड्रिल में बुआई करते समय सीड ड्रिल की पंखी इसमें लगती है, तो बुआई में बहुत दिक्कत होती है। और दो तीन बार ऐसे हुआ कि पंखी टूट भी गई है।
हालांकि यूवो टेक मॉडल में इसको चेंज कर दिया है, महिंद्रा में भी चेंज कर दिया है। हाइड्रोलिक सेंसिंग अच्छी है, लेकिन ये देखिए इसमें चाल होने की वजह से बुआई करने में, हल्के उपकरण चलाने में इसमें वाइब्रेशन होता है। तो अगर टापलिंग को ज़्यादा टाइट कर देते हैं तो पीछे से फार इसकी ऊपर हो जाती हैं, और अगर मीडियम में चलाते हैं बराबर करके तो फिर इसमें ऐसे ही वाइब्रेशन रहता है, ऐसे होता है। और यदि ढीला कर देते हैं तो ढीला करने की वजह से पीछे आगे की फार ऊपर हो जाती है, तो गहराई कम लेती है। इसकी गियर लीवर की पिन कट जाती है बार बार। तो देखिए ये कैसे बॉडी में यहाँ टच हो रहा है, आवाज़ भी आती है। देखिए यहाँ पे स्क्रैच भी बन गया है। तो मैंने अभी चेंज किया था। नए ट्रैक्टर का ये लीवर इतने में रहता है, इतने में वर्क करता है। यहाँ से एक, ये तीन और इधर चार लगता है। स्विच इसका ख़राब हो गया। देखिए चालू करने के बाद ये देख लीजिए चालू है, लेकिन अब देखिए ये बाहर आ जाता है तो गिर नीचे गिर जाता है। आरपीएम मीटर इसका वर्क नहीं करता। रात में ये जीरो में रहता है, दिन में 500 आरपीएम तक जाता है, इससे ऊपर नहीं जाता है। और बाकी के मीटर सही हैं। इन स्विच में प्रॉब्लम नहीं आई है, इसमें भी प्रॉब्लम नहीं है, इस लीवर में भी प्रॉब्लम नहीं है, ये अच्छा वर्क करता है। और इसकी पिन भी नहीं कटी आज तक एक बार भी। साइलेंसर दिख रहा है, इसमें आवाज़ आती है, इसकी जाली फट जाती है। हर मॉडल में यही प्रॉब्लम होती है महिंद्रा के। तो चलिए मैं नीचे जाके आपको दिखाता हूँ कैसी आवाज़ आती है। यहाँ से इसकी जाली फट जाती है अंदर से, तो दिक्कत होती है। तो दोस्तों अब किसान भाई ये भी बोलते हैं कि चलाने के ड्राइवर की वजह से होता है। तो आपको बता दें कि मेरे मामा जी के पास भी यही ट्रैक्टर है, तो ड्राइवर ड्राइवर दूसरा है। जो भी प्रॉब्लम मेरे ट्रैक्टर में हुई है सेम प्रॉब्लम उनके ट्रैक्टर में भी हो रही है। और ब्रेक से आवाज़ आती है, क्लच साइड वाले से ज़्यादा आती है, इधर से कम आती है। तो ब्रेक तो दोनों साइड का बराबर ही यूज़ करते हैं। मैं बात कर रहा था कि मामा जी के पास है तो उसमें भी क्लच की प्रॉब्लम हो गई है। तो क्लच इसमें ख़राब ऐसे होता है कि रोटावेटर काम करेगा तो ट्रैक्टर का वर्क नहीं करता, और ट्रैक्टर का काम करेगा तो रोटावेटर का वर्क नहीं करता। तो पहले मेरे में ये प्रॉब्लम थी, अब वही प्रॉब्लम मामा जी के ट्रैक्टर में है। साइलेंसर की प्रॉब्लम उनके में भी है, तो उन, उनके वाले से ज़्यादा आवाज़ आती है। स्पिंडल उनके का एक बार टूटा है। mahindra Yuvo 575 Di दोनों साथ में ही लिए थे। पाँच से छः दिन का अंतर है दोनों के बीच में। तो जब मेरे पास टाइम रहेगा तो मैं उसका भी वीडियो डाल दूंगा। वो ट्रैक्टर चला कम है और ये पाँच हज़ार घंटे के आसपास चल चुका है। वो अभी मुझे लगता है कि तैंतीस सौ और चौंतीस सौ के बीच में है। टायर इसके पिछले तेरह छः अट्ठाईस के हैं और आगे के छः छः सोलह के टायर हैं आगे के। ये यहाँ से इसमें चाल हो गई थी तो ये इसके लोडर आवाज़ कर रहे थे, ऊपर नीचे हो रहे थे, तो मैंने इसकी कटिंग करके यहाँ से इसको सही किया, फिर इसको पैक कर दिया अपने से ही। और रेडिएटर को एक बार क्लीन करा चुका हूँ बाहर से। इसकी पाइप यहाँ यहाँ से ख़राब हो गई थी, इसको भी चेंज किया हूँ। तो दोस्तों इसमें एक बात बात ध्यान देना ज़रूरी है कि यहाँ पे जो कैप लगता है फ्यूल का, तो उसको ज़्यादा टाइट ना करें, क्योंकि एयर बाहर नहीं जाती है, उसी के वजह से ये पाइप जल्दी ख़राब होती है। मैंने उसके बाद पहली बार जब ख़राब हुआ तो मैंने उसके बाद लोकल यहाँ से इसको काट के लोकल पाइप लगाया, तो वो तीसरे दिन ख़राब हो जाती थी, यहाँ से फट जाती थी, एयर की वजह से गर्म हो जाती थी। तो फिर मैंने कंपनी की डाल दी, तो ये चार सौ रुपये में मिली है। एक साल हो गए इसको चेंज किए। तो अब मैं फ्यूल कैम्प कैप को थोड़ा ढीला रखता हूँ, मतलब ढीला इतना ज़्यादा नहीं करना कि उसमें पानी चला जाए, एयर निकलने के लिए थोड़ा उसमें गैप होना चाहिए, तो ज़बरदस्ती टाइट नहीं करना है उसको। तो देख लीजिए आज तक एक भी प्रॉब्लम नहीं आई फिर इसमें दोबारा। स्विच इसके चेंज हो चुके हैं, कैप में इसके दो बार कैप चेंज हुआ इसका सेल्फ का। फ्रंट टायर की बेयरिंग तीन बार चेंज हो चुकी है, दोनों साइड की, एक उस साइड की दो बार हुई है, इसकी तीन बार हो चुकी है। तो गीले में पानी में चलाते हैं धान के सीज़न में, इसलिए जल्दी ख़राब हो जाती है। तो अब बात करते हैं इस ट्रैक्टर के फीचर्स जो कि मुझे अच्छे लगे। तो सबसे पहला इसका एक साइड से बात करते हैं तो रेडिएटर की कूलिंग अच्छी है और इंजन वर्किंग अच्छे से करता है। दो साल तक अच्छी ताकत देता था, दो तीन साल तक, लेकिन अब थोड़ा आरपीएम ड्रॉप करने लगा है ट्रैक्टर। मतलब जो गियर में पहले चलता था उस गियर में अगर चलाते हैं अब बड़े गियर में तो फिर थोड़ा आरपीएम ड्रॉप करता है, पहले नहीं करता था। फिर चलिए मैं आपको बाद में बताऊंगा इस बारे में। तो बात करते हैं, और सर्विसिंग इसकी आसानी से हो जाती है, कोई दिक्कत नहीं होती है। फ़िल्टर चेंज करने में भी कोई दिक्कत नहीं होती है। और फ्रंट का जो एक्सल है ये बहुत अच्छा है, कहीं से भी आवाज़ नहीं आती है। सेल्फ अच्छा है इसका, कैप चेंज हो चुकी है, बस इतनी ही प्रॉब्लम हुई है। और सेल्फ वर्किंग अच्छे से करता है। दोस्तों महिंद्रा यूवो के एक इस मॉडल में मैंने देखा है कि सेल्फ की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा आती है। सेल्फ की प्रॉब्लम नहीं आती, सेल्फ छोड़ता बहुत है। तो इस मॉडल के सभी ट्रैक्टर में ऐसा होता है महिंद्रा यूवो के कि सेल्फ छोड़ने की प्रॉब्लम रहती है। तो जब सेल्फ छोड़ता है ट्रैक्टर तो आप लगातार दो तीन बार ट्राई मत कीजिए। अगर एक बार सेल्फ छोड़ दिया है ट्रैक्टर तो आप दूसरी बार हाई लो वाले लीवर को थोड़ा न्यूट्रल कर न्यूट्रल कर दीजिए और न्यूट्रल करने के बाद उसे फिर हाई में लगा दीजिए या लो में लगा दीजिए, तो सेल्फ आपका नहीं छोड़ेगा।
फ्यूल टैंक इसका अच्छा है। तो इंजन की बात कर रहे थे तो इंजन इसकी पावर अच्छी देता है, लेकिन माइलेज अब ज़्यादा देता है। रोडवेज़ में अब थोड़ा अच्छा माइलेज देता है, पहले इतना ज़्यादा माइलेज नहीं देता था, तो ज़्यादा अच्छा भी नहीं देता है, लेकिन मतलब पहले से फ़र्क है। तेरह के टायर में इस ट्रैक्टर की हाइट कम है तो धान के सीज़न में फंसने का चांस ज़्यादा रहता है और फंसने की वजह से इसका चैम्बर नीचे मिट्टी में बहुत जल्दी फंस जाता है। देख लीजिए आप यहीं से देख सकते हैं। और सबसे नीचे इसका हिच वाला है। इसके गियर बॉक्स में प्रॉब्लम नहीं हुई है आज तक, इंजन में प्रॉब्लम नहीं हुई है आज तक, और ना ही इसके ईपीआई रिडक्शन में क्राउन पिनियन किसी में प्रॉब्लम नहीं हुई। क्लच टाइट रहता है, लेकिन रोटावेटर का थोड़ा क्लच टाइट रहता है। ट्रैक्टर का जो है हाफ हाफ क्लच लगते हैं इसमें, आधे क्लच दबाएंगे तो ट्रैक्टर का, इसके नीचे दबाएंगे तो पीटीओ का। पीटीओ वाला क्लच थोड़ा हार्ड है और ट्रैक्टर का इतना हार्ड नहीं है। पावर स्टीयरिंग इसकी बहुत ही सॉफ्ट है, बहुत अच्छी लगी मुझे। तो अब बात करते हैं किन किसान साथियों को यह ट्रैक्टर लेना चाहिए और किन किसान साथियों को यह ट्रैक्टर नहीं लेना चाहिए। तो जो चाहते हैं किसान कि मुझे एक अच्छा ट्रैक्टर 50 एचपी तक का मिल जाए और डीजल खपत भी कम करे, तो उन किसान साथियों के लिए यह ट्रैक्टर है। यदि आप अपने ट्रैक्टर से 45 के ट्रैक्टर से 55-60 की ताकत लेंगे तो फिर तो ये आपको भी पता है कि वह ट्रैक्टर बहुत दिन चलने वाला नहीं है। यदि आप इसको बचा के चलाएंगे, कोई भी ट्रैक्टर है तो लिमिट में चलाएंगे तो फिर उस ट्रैक्टर की लाइफ रहती है। यदि उसके साथ आप फिर ज़बरदस्ती करते हैं तो फिर उसकी लाइफ कम हो जाएगी। टाइम टाइम पे सर्विसिंग करना ट्रैक्टर का बहुत ज़रूरी है। मैं हमेशा इस ट्रैक्टर को 400 घंटे पे सर्विस करता हूँ। मेरे पास पैसे हो या ना हो तो इंजन इसकी पावर अच्छी देता है। थोड़ा पुराना भी हो गया है, चला भी ज़्यादा है, तो इसलिए थोड़ा आरपीएम ड्रॉप करता है ट्रैक्टर, लेकिन इतना भी ज़्यादा नहीं करता है कि बंद हो जाए। बस 100-200 आरपीएम का फ़र्क हो गया। पहले अगर मान लीजिए 200 करता था, वो अब 300-400 करता है, लेकिन टायर भी थोड़े कम हो गए हैं तो इस वजह से ज़्यादा दिक्कत नहीं है। तो यदि आप 50 के ट्रैक्टर से 50 का ही काम लेंगे तो फिर तो कोई दिक्कत नहीं है। यदि आप 50 के ट्रैक्टर से 45 के ट्रैक्टर से फिर आप 55-60 का काम लेने लगेंगे तो फिर तो वो ज़्यादा दिन तक चलने वाला नहीं है। मैंने ये बात पहले भी आपसे बोल दिया। तो मेरा कहने का ये मतलब है कि अगर आप इस ट्रैक्टर को अच्छे से चलाएंगे, इसकी देखभाल करके, तो फिर बहुत अच्छा माइलेज देगा आपको और मेंटेनेंस भी कम रहेगा। यदि आप इस ट्रैक्टर के साथ या फिर अन्य किसी भी ट्रैक्टर के साथ लापरवाही करेंगे तो फिर तो मेंटेनेंस आना ही है।
गियर ट्रांसमिशन बहुत अच्छा लगा मुझे इस tractor का। अभी तक मैंने महिंद्रा यूवो स्वराज बहुत tractor चलाए, लेकिन गियर लीवर इसका बहुत अच्छा है, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं। मीडियम के दो में पहले जो मैं बात कर रहा था ट्रांसमिशन की, तो पहले मीडियम के दो में चलता था पाँच फार, लेकिन अब लो के चार में चलता है। मीडियम के दो में ज़्यादा गहराई देने से आरपीएम ड्रॉप करता है। पहले हाई के एक में चलता था कल्टीवेटर में सोलह सौ आरपीएम में, लेकिन अब सोलह सौ आरपीएम में हाई के एक में थोड़ा आरपीएम ड्रॉप करता है। पहले एक भी नहीं करता था, लेकिन एक्सी जब आप इसमें रेस देंगे तो फिर पावर अच्छी लगाता है। और यदि आप इस tractor लेते टाइम ही अपने tractor को गर्म नहीं करते हैं तो फिर वो tractor पावर नहीं देगा। कितना भी आप उसमें रेस दीजिए, सोलह सत्रह सौ आरपीएम कितने भी दीजिए, अगर आप एक महीने स्टार्टिंग में या फिर एक साल तक अपने tractor को रमा नहीं करते हैं तो फिर tractor से पावर आपको अच्छी नहीं मिलेगी और माइलेज भी अच्छा नहीं मिलेगा। पीटीओ का लीवर ये बहुत अच्छी जगह में दिया है, तो इसे बंद और चालू करने में कोई दिक्कत नहीं होती। हाँ दोस्तों, एक कमी और है इसमें, इसमें केवल 540 और रिवर्स दिया है, इकोनॉमी नहीं दिया है। ये बात मुझे बहुत ख़राब लगती है महिंद्रा युवो में, क्योंकि कहीं ना कहीं इकोनॉमी पीटीओ की आवश्यकता पड़ जाती है, तो आवश्यकता पड़ने पर फिर इसमें तो 540 ही है तो फिर नहीं हो पाता। तो इस मॉडल में 540 के साथ साथ इकोनॉमी भी देना चाहिए। न्यू हॉलैंड के tractor में पीटीओ बहुत ज़बरदस्त दी हुई है। tractor अच्छा है, चला भी ज़्यादा है, इसलिए मेंटेनेंस लेता है, लेकिन अन्य ट्रैक्टरों की अपेक्षा इसमें मेंटेनेंस है, ये बात मैं भी मानता हूँ और आपको भी मानना पड़ेगा, क्योंकि आप यूट्यूब में सर्च कर लीजिए, इस tractor में जितनी प्रॉब्लम हुई है अन्य ट्रैक्टरों में आज तक ठीक है। मेरी चलाई में मैं चलाता हूँ tractor तो मान लीजिए कि ड्राइवरी में कमी है, लेकिन क्या सौ में से सौ लोगों की ड्राइवरी में कमी होती है? तो देख लीजिए आप, आपको बहुत सारे क्लच प्लेट और स्पिंडल, गियर बॉक्स की हाई, हाइड्रोलिक की प्रॉब्लम नहीं हुई मेरे में, लेकिन हाइड्रोलिक की प्रॉब्लम मिल जाएगी आपको। तो थोड़ा मेंटेनेंस है, यदि आप मेंटेनेंस को देख कर लेना चाहते तो फिर अन्य किसी को tractor लीजिए, किसी कंपनी का tractor. यदि आप मेंटेनेंस नहीं पावर देखना चाहते हैं तो पावर के लिए फिर इस tractor को ले लीजिए। और हाँ दोस्तों, इस tractor को लेते वक्त आपको एक बात ध्यान में रखती रखनी है, लोडर आगे वेट आप आगे ज़रूर लगवाइए, क्योंकि वेट लगाने से बहुत अंतर पड़ता है tractor में। कहीं भी आप चढ़ाइए, कितनी भी ऊंचाई हो, आराम से चढ़ जाएगा, ऊपर नहीं उठता tractor. मेरे मामा जी के पास है, उसमें एक लोडर है, मेरे में दो लोडर है, मतलब दो एक्स्ट्रा है। तो मेरा tractor वही स्थान से चल जाता है आराम से, कोई दिक्कत नहीं होती है, लेकिन उनका tractor आगे से उठने लगता है। तो इसलिए लोडर का फ्रंट वेट का ध्यान ज़रूर दीजिए, आप एक्स्ट्रा हमेशा लगवाइए।
और प्राइस के हिसाब से इस tractor में एक कमी और है, डबल डिस्ट्रीब्यूटर डबल डिस्ट्रीब्यूटर देना। पहले तो ये सिंगल भी नहीं दिया था, लेकिन अब देने लगा है तो डबल डिस्ट्रीब्यूटर तो दूर की बात है। लीवर ये कभी कभी हार्ड हो जाते हैं तो यहाँ पे नीचे आयल देने से सॉफ्ट हो जाते हैं, लेकिन चलाते वक्त इसमें एक प्रॉब्लम होने लगी दोस्तों। जैसे मान लीजिए इतने में मैं चला रहा हूँ tractor को तो ये जो ड्राफ्ट लीवर है तो देख लीजिए, जैसे मान लीजिए मैंने यहाँ पाँच पे सेट कर दीजिए तो पाँच पे सेट करने के बाद अगर इतना गैप है और मैं tractor को चला रहा हूँ बार बार इसको ऊपर नीचे कर रहा हूँ तो ये अपने आप ऐसे ऐसे चार में चला जाता है, जैसे कोई स्प्रिंग इसको नीचे की ओर खींच रही हो। तो ये एक महीने से ये प्रॉब्लम आने लगी है, लेकिन हाइड्रोलिक में प्रॉब्लम नहीं है, बस इतनी ही छोटी सी प्रॉब्लम है। तो हो सकता है कहीं जंग लग गया हो। और दोस्तों ये इसका जो ये साइड का है, ये मुझे महिंद्रा एस पी प्लस का बहुत ज़बरदस्त लगता है। थोड़ा ये मुझे लुक उतना अच्छा नहीं देता है। S P S P plus model जो है, उसमें ये साइड का बहुत अच्छा लगता है। तो अगर कंपनी ये कर सकती है तो इतना कर दे तो थोड़ा गैप भी हो जाएगा यहाँ पे तो बैठने में भी आसानी रहेगी। और ये tractor दोस्तों आगे से आप देखेंगे तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, पचपन का ही लगेगा। लेकिन ये साइड के जो हैं तो इनकी वजह से ये tractor लगता है कि जैसे पैंतालीस बयालीस एच पी का tractor हो, छोटा tractor लगता है। तो ये साइड के बम्पर चेंज कर देने चाहिए। प्लेटफॉर्म इसका अच्छा है। मान लीजिए कभी यहाँ से मोबाइल गिर जाती है तो मोबाइल गिरने की वजह से यहाँ पे जाके नीचे डायरेक्ट नहीं जाती है, तो ज़्यादा नुकसान नहीं होता है। और यदि आप यहाँ पे कपड़ा रखे रहते हैं तो कॉटन वॉटन, तो फिर उसमें जाके गिर जाती है मोबाइल। गलती तो सबसे हो जाती है दोस्तों, तो उस वजह से फिर मोबाइल आपकी बच जाएगी। दोस्तों एक छोटी सी बात मैं और करना चाहता हूँ, जो कि किसान साथी पे जानकारी होगी इसके बारे में, लेकिन कुछ को नहीं होगी, तो मैं बात करता हूँ इस डिफरेंशियल लॉक की। ये डिफरेंशियल लॉक कंपनी को देना बहुत ज़रूरी, क्योंकि इससे कई बार क्या होता है कि tractor फंसने की कंडीशन में रहता है, तो ये आपको बहुत मदद करेगा। लेकिन ज़्यादा यूज करने से इसको, इसमें भी प्रॉब्लम आ जाती है। मैंने इसको यूज किया कई बार, तो इसमें अब क्या होता है कि अब इसको यूज करते हैं तो क्राउन पिनियन से आवाज़ आने लगती है ज़ोर से, मतलब लगता है जैसे कोई बैरिंग टूट गई हो, तो इसलिए इसको अब यूज़ नहीं करता हूँ। तो ज़रूरी है, लेकिन इसका उपयोग आप कम से कम करिए। और हाँ, एक बात और ध्यान रखिए कि जब आप इसका उपयोग करते हैं तो फिर आप हाथ लगा के इसको ऊपर कर दीजिए, क्योंकि क्या होता है कि ये यहाँ पे स्प्रिंग लूज है इसकी, इतनी अच्छी नहीं है, तो फिर ये ऊपर नहीं आता है, फिर मोड़ने में ब्रेक लगाने पे डिफरेंशियल दिक्कत होती है। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, कुछ मैंने गलत बोला है तो फिर आप कमेंट में अपनी राय भी दे सकते हैं। धन्यवाद।